तो लास्ट एपिसोड में आप लोगों ने देखा होगा कि ZEROBRINE ने जैसे तैसे करके अपने भाई HEROBRINE की जान तो बचा ली थी, लेकिन साथ ही नल को भी पकड़ लिया था। और ZEROBRINE ने हम लोगों को बताया कि अब नल इस ट्रैप से कभी भी नहीं निकल पाएगा। और फिर हम लोगों का अगला टारगेट एंटिटी सिक्स ज़ीरो सिक्स था, लेकिन इतने में ZEROBRINE हम लोगों को लेके अपने वर्ल्ड में चला जाता है, जहां पर उसकी एक बहुत ही खतरनाक बेस थी जिसके अंदर उसकी पावर्स और वेपन्स थे। लेकिन वहां पे एकदम से मुझे नल दिखाई देता है और जैसे ही मैं HEROBRINE को बताता हूं तो कोई भी मेरी बात का यकीन नहीं करता। तो मैं समझ गया कि कोई संकट आने वाला है। तो फाइनली गाइस वो टाइम आ चुका है जब HEROBRINE का भाई ZEROBRINE entity six zero six को जिंदा दफन करेगा, क्योंकि आप लोगों को याद होगा कि HEROBRINE ने हम लोगों को बताया था कि उसका भाई ZEROBRINE HEROBRINE से भी टेन टाइम ज्यादा खतरनाक है। और इस टाइम हम लोग ZEROBRINE के वर्ल्ड में हैं। लेकिन गाइस एक बात समझ में नहीं आती, जब भी हम लोग ZEROBRINE को कहते हैं कि हमें अपने वर्ल्ड में जाना है तो पता नहीं वो हमें क्यों रोक लेता है। कहीं ऐसा तो नहीं कि ZEROBRINE अपने भाई HEROBRINE की पीठ में छुरा घोंपना चाहता हो। गाइस मैं आराम से बात इसलिए कर रहा हूं क्योंकि मैं अभी नहीं चाहता कि ZEROBRINE को पता चले कि मैं उस पर शक करता हूं। लेकिन ये तो मुझे पक्का यकीन है कि इस वर्ल्ड में कुछ तो खतरनाक चल रहा है जो अभी तक ना ही HEROBRINE को पता है और ना ही हम लोगों को। लेकिन अगर ऐसा है तो क्या HEROBRINE और ZEROBRINE आमने सामने होंगे? बाप रे बाप। लेकिन अब HEROBRINE हमारी बात का यकीन कैसे करेगा, क्योंकि दूसरी तरफ उसका भाई ZEROBRINE है। और गाइस हम लोगों की अगली लड़ाई तो बहुत ही खतरनाक है, क्योंकि हमारी अगली लड़ाई डायरेक्ट एंटिटी सिक्स ज़ीरो सिक्स की गैंग से है और इस बार ZEROBRINE भी हम लोगों के साथ है। अगर तो उस लड़ाई में ZEROBRINE उन लोगों को मार देता है तो समझो ये हमारे साथ है। और इसके लिए गाइस हम लोगों ने एक बहुत ही खतरनाक वाला प्लान भी बना लिया है जो कि अभी मैं आप लोगों को बताता हूँ। सबसे पहले जिन यहाँ पे एक नेदर पोर्टल बनाएगा और HEROBRINE और ZEROBRINE अपनी पावर्स को रीगेन करेंगे, मतलब पोशंस में कन्वर्ट करेंगे। वो कैसे करेंगे अभी मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। लेकिन उससे पहले गाइस आप लोगों को एक खुशी की खबर सुनाना चाहता हूँ कि फाइनली हमारे चैनल पर पाँच लाख सब्सक्राइबर पूरे हो चुके हैं और हम सभी लोग बहुत ही हैप्पी हैं। आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद, आप लोगों ने हम लोगों को इतना सपोर्ट करा, हम लोगों ने कभी सोचा भी नहीं था। और HEROBRINE, ZEROBRINE, जिन और हमारी पूरी फैमिली की तरफ से आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। हमें पूरी उम्मीद है कि आगे भी आप सभी लोग ऐसे ही हमें सपोर्ट करते रहेंगे और हम लोग भी आप सभी के लिए ऐसी ही मजेदार वीडियो बनाते रहेंगे। लेकिन एक मिनट, ये बातों बातों में आखिर मैं किसकी बोट पे बैठ के यहाँ पे आ गया? बाप रे बाप, एकदम से मौसम भी खराब हो चुका है। गाइस लगता है कोई बहुत ही बड़ा संकट इस वर्ल्ड में आने वाला है, क्योंकि ZEROBRINE जो अपने भाई के साथ कर ओ एक मिनट, बाप रे बाप, ये क्या है बे? लगता है दाल में कुछ काला है, लेकिन ये किसने किया होगा? सबसे पहले देखना पड़ेगा कि कोई यहाँ पे आसपास तो नहीं है। बाप रे बाप, यहाँ पर तो साइन बोर्ड है। एक मिनट, कौन कर सकता है गाइस ऐसा? कहीं ऐसा तो नहीं कि ये मुझे फंसाने की। ओ, HEROBRINE ने मेरे भाई को मार के अच्छा नहीं किया। मैं आ रहा हूँ। बाप रे बाप, होगा लाला उत्तेरी ये ये तो गाइस एक बहुत ही बड़ी दिक्कत हो चुकी है। वही हुआ जिसका डर था। अब तो मुझे पूरा यकीन हो चुका है कि ZEROBRINE अपने भाई HEROBRINE को धोखा दे रहा है और वो एंटिटी सिक्स ज़ीरो सिक्स की गैंग के साथ मिला हुआ है। क्योंकि आप लोगों को याद होगा कि ZEROBRINE ने हम लोगों को कहा था कि मेरी परमिशन के बगैर इस वर्ल्ड में कोई भी नहीं आ सकता। लेकिन अगर ऐसा है तो ये सब क्या है? लास्ट एपिसोड में मेरे को नल दिखाई देता है और आज यहाँ पे मेरे को होगालाला के होने के सबूत मिलते हैं। बाप रे बाप, HEROBRINE के साथ बहुत ही बड़ा धोखा किया जा रहा है। हमें तुरंत HEROBRINE को बताना पड़ेगा, नहीं तो हम में से कोई भी नहीं बच पाएगा। गाइस आप लोगों को याद होगा कि जब हम लोग ZEROBRINE को जिंदा करने की कोशिश कर रहे थे तो हम लोगों ने होगालाला के भाई हुलालाला को मार के उसका खून भी मिक्स किया था, तब जाके ZEROBRINE जिंदा हुआ था। लेकिन मुझे लगता है कि उस खून की वजह से ZEROBRINE अपने होश में नहीं है और ना ही उसे अपनी बीती जिंदगी के बारे में कुछ पता है, तभी तो वो उन लोगों का साथ दे रहा है। लेकिन एक मिनट, ये क्या है बे? इतनी खतरनाक जंगल में किसका घर हो सकता है? बाप रे बाप, और यहाँ पे कोई रहता भी है? लगता है आगे चल के देखना पड़ेगा, कहीं कोई आत्मा तो नहीं, क्योंकि कोई भी इंसान इतनी खतरनाक जंगल में अपनी जिंदगी कैसे बिता सकता है। बाप रे बाप, इतनी सारी चेस्ट भी है और कितनी ओपी घर है। अंदर चल के देखते हैं। हेलो हेलो अंकल, अंकल डरिए डरिए मत। गाइस ये बाबा तो मुझे देख के बहुत ही डर रहा है। बाबा जी मैं आपको मारने नहीं आया, मेरी बात तो सुनिए प्लीज। बाबा जी मैं आपको मारूंगा नहीं, मैं तो यहाँ जंगल में लकड़ियां काटने आया था और मुझे आपका घर दिखाई दिया। मुझे बस आप इतना बता दीजिए कि आप इतनी खतरनाक जंगल में कैसे रहते हैं और क्यों रहते हैं। तो गाइस आखिर वही हुआ जिसका डर था। इस बाबा जी ने मेरे को कहा कि तुमने इस वर्ल्ड में आके एक बहुत ही बड़ी गलती कर दी है, क्योंकि आज तक जो भी बंदा इस वर्ल्ड में आया है वो यहाँ से वापस नहीं जा पाया। मैं भी तुम्हारी तरह इस वर्ल्ड में काफी हजार साल पहले आया था और आज तक मैं कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन मैं यहाँ से बाहर नहीं निकल पाया, क्योंकि इस वर्ल्ड में एक इंसान के रूप में आत्मा रहती है और वो यहाँ से किसी को भी नहीं जाने देती। और इससे ज्यादा मैं तुम्हें कुछ नहीं बता सकता। बाप रे बाप, हमें तुरंत इस जंगल से बाहर निकल के HEROBRINE को बताना पड़ेगा, कहीं ऐसा ना हो कि बहुत देर हो जाए। मेरे को तो लगता है इस वर्ल्ड के अंदर जो आत्मा है ना, वो ZEROBRINE के अंदर प्रवेश कर चुकी है।
शायद इसीलिए ZEROBRINE herobrine के साथ ऐसा कर रहा है। गाइस क्या ऐसा हो सकता है, कमेंट में बताना। लेकिन एक मिनट, यहाँ पर एक रुइंड पोर्टल है, तो एक मिनट फटाफट इस चेस्ट के अंदर देखते हैं। लेकिन यहाँ पर भी कुछ अच्छा तो नहीं है। ऑब्सीडियन मैं नहीं उठाऊंगा। ओके, यहाँ पर एक गोल्डन खंजर मिल रहा है मेरे को, पता नहीं किसका हो सकता है। आगे पता नहीं इस वर्ल्ड के अंदर और कितनी खतरनाक चीजें हमें देखनी पड़ेंगी। तो फाइनली गाइस मैं उस जंगल से बाहर तो आ चुका हूँ, लेकिन यहाँ पर एक रिवील है। बाप रे बाप, ऊपर से रात भी हो चुकी है। अब मैं रात को तो वापस नहीं जा पाऊंगा। लगता है इन सभी का मुकाबला करना पड़ेगा मेरे को। और ऊपर से मेरे पास कोई अच्छी स्वॉर्ड भी नहीं। एक मिनट, आप लोगों ने कुछ नोट करा? यहाँ पे कुछ था मेरी शक्ल का, मतलब स्टीव की शक्ल का। एक एक ओ भाई एक सेकंड, सामने देख रहे हो आप? एक मिनट, मैं थोड़ा आराम आराम से इसलिए बोल रहा बोल रहा हूँ ताकि वो लोग मेरी आवाज़ ना सुने। भाई नीचे एक केव टाइप मेरे को कुछ लगती है। आयरन तो मेरे को दिख चुका है जिस काम के लिए मैं वहां से घर से आया था, लेकिन पता नहीं जंगल में मैं कैसे पहुंच गया। और बाबा जी से मेरी मुलाकात हो गई। वो कहते हैं ना, जो भी होता है अच्छे के लिए होता है। लेकिन अभी मुझे यहाँ से फटाफट डायमंड खोजने पड़ेंगे, क्योंकि गाइस आप लोगों को तो पता है कि ZEROBRINE जब हम लोगों को इस वर्ल्ड में लेके आया था तो हमारी सारी मतलब पूरा सामान जो था ना वो इस वर्ल्ड में शो नहीं हो रहा। ओ ए, एक मिनट, मैं आप लोगों को बताता हूँ, लेकिन इसको मैं टपका लूँ पहले इस हड्डी को। अच्छा, ZEROBRINE ने हमें कहा था कि तुम लोगों का सामान इस मेरे वर्ल्ड में शो नहीं होगा, क्योंकि मैंने इस वर्ल्ड को पूरा सिक्योर करा हुआ है। और गाइस इसलिए मेरे पास वो जो पिंक वाली स्वॉर्ड थी ना, जिसमें से आग के गोले निकलते हैं, वो भी मेरे पास नहीं है। इसलिए मुझे अब डायमंड की, ओ एक मिनट, अभी यहाँ पे एक स्केलेटन और आ चुका है, इसको भी मुझे उड़ाना पड़ेगा। और ये केव काफ़ी खतरनाक लगती है, मुझे चौकन्ना रहना पड़ेगा। और जल्दी से, ओ बाप रे बाप, यहाँ पर बिगड़ा हुआ विलेजर। भाई साहब ये ना बहुत ही खतरनाक होता है। मेरे पास पोशन नहीं है, नहीं तो मैं इसको ठीक कर देता। अभी तो मैंने इसको टपका दिया है। और गाइस मेरे को तो शक ये होता है कि ZEROBRINE जानबूझ के हमारे वेपन्स इस वर्ल्ड में नहीं आने दिए थे। इससे पता चलता है कि वो उनके साथ मिला हुआ है। लेकिन कोई बात नहीं, HEROBRINE, देखो भाई HEROBRINE भी अकेला है ना, तो हमें उसका पूरा साथ देना पड़ेगा। इसलिए सबसे पहले मैंने डिसाइड करा, मेरे पास जितना भी आयरन हुआ है ना, मैंने यहाँ पे फर्नेस बना के इसको स्मेल्ट करने के लिए रख दिया है। और मेरी एक प्लानिंग बहुत ही खतरनाक है।
सबसे पहले मेरे पास इतना तो आयरन हो चुका है कि मैं अपना आर्मर बना सकता हूँ और उसके बाद आयरन वाला पिकैक्स बना के मैं यहाँ से डायमंड खोजूंगा और सीधा यहाँ पे भागूंगा HEROBRINE को बताने के लिए कि तुम्हारे साथ कितनी बड़ा धोखा किया जा रहा है और वो और कोई नहीं कर रहा बल्कि तुम्हारा अपना भाई ZEROBRINE कर रहा है, जिसके लिए तुमने अपनी जान पे खेल के उसको बचाया था। पता नहीं HEROBRINE पर क्या बीतेगी गाइस जब मैं उसको बताऊंगा। मुझे खुद भी रोना आ रहा है ये सब सुन के। लेकिन फिलहाल के लिए अच्छी बात ये है कि मेरा काफ़ी ज़्यादा आयरन स्मेल्ट हो चुका है, तो मैं फटाफट अपना एक आर्मर बना लेता हूँ। और गाइस आप लोग मेरी बात ध्यान से सुनो, अगर तो ऐसा हो जाता है कि ZEROBRINE अपने भाई को धोखा दे देता है, तो फिर अगर इन दोनों की आपस में फाइट हो जाती है तो HEROBRINE ज़्यादा खतरनाक है या फिर ZEROBRINE, कमेंट में बताना। और फाइनली यहाँ पे मैंने अपना आर्मर बना लिया है और अपनी स्वॉर्ड भी। अब दिक्कत वाली बात ये है कि मैं काफ़ी टाइम से यहाँ पे हूँ, अभी तक भी मुझे डायमंड नहीं मिले। ऊपर से गाइस ये वाली केव बहुत ही खतर, एक मिनट, फाइनली यहाँ पे डायमंड मुझे मिल चुके हैं। ऐसा नहीं है कि मैं डायमंड पहली बार देख रहा हूँ, बल्कि इस वर्ल्ड में पहली बार उठा रहा हूँ भाई, क्योंकि ये वर्ल्ड कोई नॉर्मल वर्ल्ड नहीं है ना, खुद ZEROBRINE का है। माइनक्राफ्ट की सबसे खतरनाक शक्ति ZEROBRINE, बाप रे बाप। लेकिन एक मिनट, ये तो कोई माइनशाफ्ट लगती है। बाप रे बाप कितनी, ओ यहाँ पे एक चेस्ट मिली है गाइस मेरे को, लेकिन इसके अंदर कोई काम का सामान तो मेरे को अभी तक नहीं मिला। लेकिन नेम टैग यहाँ पे जरूर मिला है मेरे को, ये उठा लेता हूँ, आयरन भी उठा लेता हूँ और अभी यहाँ से निकलते हैं। पता नहीं पीछे क्या हुआ, कहीं ऐसा तो नहीं कि ZEROBRINE पीछे से HEROBRINE को बहला फुसला। ओ यहाँ पे डायमंड भी थोड़े मिल मिल चुके हैं, फटाफट खोजता हूँ जितने भी मेरे को चाहिए और यहाँ से निकलते हैं। मेरे माइंड में एक बहुत ही खतरनाक वाली बात आ चुकी है, कहीं ऐसा ना हो कि ZEROBRINE पीछे से HEROBRINE को, नहीं नहीं ऐसा नहीं हो सकता। अरे ये ज़ॉम्बी अब कहाँ से आ गए, लगता है इनको टपकाना पड़ेगा। मेरे पास खाना भी अभी बहुत ज़्यादा है। तो फाइनली गाइस मैंने ना बहुत सारे डायमंड इकट्ठे कर लिए हैं, अभी मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। लेकिन मैं एक ऐसी खतरनाक जगह से गुजर रहा हूँ कि जरा सा भी मेरा पैर स्लिप हुआ तो नीचे पूरी की पूरी लावे की नदी है। ओ यहाँ पर थोड़े से जाते जाते और भी डायमंड मेरे को दिखे। एक काम करता हूँ, जो भी मुझे यहाँ पे मिल रहा है तो मैं ले लेता हूँ। बस ये आखिरी मैं ले रहा हूँ क्योंकि मेरे पास काफ़ी ज़्यादा डायमंड हो चुके हैं। बस अब मुझे कैसे भी करके HEROBRINE के पास पहुँचना होगा। और मैं फाइनली इस केव से भी बाहर आ चुका हूँ। असल में मैं रास्ता भूल गया था। ऊपर से मौसम भी बहुत ख़राब है, लेकिन मुझे सावधानी से जल्दी जल्दी यहाँ से भागना होगा। तो गाइस ये देखो मेरे पास कितने सारे डायमंड हो चुके हैं, इससे मैं अपना आर्मर भी बना सकता हूँ। ओ भाई इतने सारे ज़ॉम्बी और स्केलेटन्स ने मुझे घेर लिया था, लेकिन अभी फटाफट मैं काफ़ी दूर निकल आया हूँ। लेकिन एक मिनट, ये क्या है बे?
भाई ओ गाइस आप लोगों ने कुछ यहाँ पे देखा? ब्लैक कलर का कोई था ना भाई साहब। एक मिनट, ये तो होगालाला लगता है मेरे को। बाप रे बाप गाइस ये होगालाला यहाँ पे कैसे आया इस वर्ल्ड में? मैंने आपको कहा था ना ये ZEROBRINE हम लोगों को मरवाने के लिए यहाँ पे ले आया है और वो इन सब लोगों के साथ मिला हुआ है। इतनी बड़ा धोखा वो अपने भाई और हम लोगों के साथ कैसे कर सकता है? मुझे समझ में नहीं आ रहा है, मैं करूँ तो क्या करूँ। एक एक मिनट, मुझे आराम आराम से यहाँ से निकलना पड़ेगा ताकि वो मुझे देख ना पाए। अब तो डर सा लगने लगा है कि पीछे से ZEROBRINE और जिन जिंदा भी हैं कि नहीं। बाप रे बाप, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि ZEROBRINE कभी भी नहीं मर सकता। तो फाइनली गाइस काफ़ी सफ़र काटने के बाद मैं अपने घर, मतलब उस ZEROBRINE के घर आ तो चुका हूँ, लेकिन एक मिनट, लगता है जिन ने यहाँ पे नेदर पोर्टल बना लिया है। जिन, HEROBRINE कहाँ पे और ZEROBRINE, क्या यहाँ पे कुछ हुआ था? बाप रे बाप, ये कैसा पोर्टल बनाया जिन ने? जिन ये क्या किया तुमने? ये काम भी करेगा कि नहीं? भाई ऐसा लगता है इसके अंदर ग्लासेस लगे हुए हैं। भाई वैसे पोर्टल जो होता है वो ग्लास का ही होता है, लेकिन इस तरीके का शो नहीं होता। लगता है जिन ने कुछ अपना अपनी पावर्स यूज करी है। जिन, एक मिनट, HEROBRINE कहाँ पे है? पता नहीं गाइस, अभी तक तो कोई भी नजर नहीं आ रहा। ओ वो रहा, अच्छा हुआ HEROBRINE ठीक है। HEROBRINE, HEROBRINE, एक मिनट, लगता है HEROBRINE ने, HEROBRINE क्या तुमने अपनी पावर से पोशंस बना लिए हैं? और ZEROBRINE कहाँ पे है? HEROBRINE रुको, बात सुनो मेरी। एक बहुत ही बड़ा संकट आने वाले हैं, हमारे साथ एक बहुत ही बड़ा धोखा हो चुका है। तो फाइनली गाइस मैंने HEROBRINE को सारी बातें बता दी, लेकिन HEROBRINE का कहना है कि मेरा भाई ZEROBRINE मेरे साथ ऐसा नहीं कर सकता। लेकिन मैंने HEROBRINE को कहा तुम दो मिनट के लिए मेरे साथ चलो, तुम्हें सारा कुछ पता चल जाएगा कि आखिर ये गेम हमारे साथ हो क्या रही है। तो अभी मैं HEROBRINE को लेके जा रहा हूँ उस जंगल में जहां पर हमें वो बाबा मिला था। अब वो ही सब HEROBRINE को बताएगा, तभी HEROBRINE को यकीन आएगा और उसके बाद आगे पता नहीं HEROBRINE क्या करेगा। लेकिन मेरा मन आज बहुत ही उदास है। तो फाइनली गाइस मैं काफ़ी दूर पहुंच चुका हूं HEROBRINE को लेके और मुझे लगता है कि यही वो जंगल है। HEROBRINE यही है वो जंगल। तो अभी हमें आराम आराम से जाना पड़ेगा क्योंकि देखो अगर ZEROBRINE यहाँ पे आ गया ना तो बहुत ही बड़ी गड़बड़ हो जाएगी। अच्छी बात ये थी कि वो उस टाइम घर पे नहीं था और मुझे तो ऐसा लगता है कहीं वो एंटिटी सिक्स जीरो सिक्स से मिलने ना गया हो। भाई साहब एक एक मिनट, HEROBRINE आराम से आराम से, यही यही वो घर है और वो देखो सामने वो बाबा जी है जिसने मुझे बताया है। HEROBRINE संभल के, एक एक मिनट भाई साहब, अब HEROBRINE HEROBRINE नहीं, उसको मारना नहीं है, वो डर जाएगा। प्लीज प्लीज रुक जाओ HEROBRINE, अभी हमें उससे बात पूछनी है। भाई साहब HEROBRINE तो बहुत ही गुस्से में आ चुका है। एक मिनट, अभी ये बात, HEROBRINE प्लीज तुम इसको मारो मत, बाबा जी मैं हूँ मैं हूँ, आप डरिए मत। कुछ देर पहले मैं यहाँ पे आया था ना, आप बस जो बातें मुझे बताई थी आपने वो मेरे दोस्त HEROBRINE को बता दीजिए। तो फाइनली गाइस इस बाबा जी ने HEROBRINE को पूरी कहानी बता दी है इस वर्ल्ड की कि तुम लोग अब बुरे तरीके से इस वर्ल्ड में फंस चुके हो और चाह कर भी तुम लोग इस वर्ल्ड से कभी नहीं जा पाओगे, क्योंकि इंसान के रूप में एक बहुत ही खतरनाक आत्मा रहती है इस वर्ल्ड में। और HEROBRINE का कहना है कि अगर मेरे साथ ये सब लोग मिलके धोखा कर रहे हैं तो एक एक को इस सब की कीमत चुकानी पड़ेगी। लेकिन गाइस दिक्कत वाली बात यह है कि हम लोग इतने मूर्ख हैं कि हम लोग इतने खतरे में जिन को वहां पे अकेला छोड़ के आ चुके हैं, कहीं ऐसा ना हो कि वो लोग जिन को मार डालें। बाप रे बाप। लेकिन एक मिनट, HEROBRINE ये क्या हो रहा है? और ये कौन? ये तो ZEROBRINE की तरह दिखता।